तो जिसका तुझे था इंतजार वो घड़ी आ गई। Okay, so guys, exams are finally over and well done, a pat on your back. आपने आपकी जिंदगी का सबसे डिफिकल्ट एग्जाम्स दिया है। एग्जाम देना ही एक बहुत बड़ी बात है। एंड वैसे लाइफ तो इम्तिहान लेती रहेगी आखिरी दम तक, वो अलग ही लेवल के एग्जाम्स हो गए फिलोसॉफी वाले, बट ये वाला जो रिटर्न वाला एग्जाम है वो मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट आपने क्लियर कर लिया है। एग्जाम्स देना ही in itself for me is a very very big thing. कितने सारे लोगों ने उसमें भी बैक स्टेप कर लिया था, आप एंड तक रहे, इसके लिए कीप इट अप। अभी बाकी अपनी बड़ी बड़ी बातें हुई थी, तुम लोग ने मुझे वादे किए थे सर गोवा चलेंगे, बस आप एग्जाम खत्म होने दो। अब देखते हैं कितने लोग आते हैं, कितने लोग कमेंट करते हैं that yes sir I am in, मैं आपके साथ गोवा आऊंगा। अब आप एक बार पहले खाली अपना एक इंटेंट बताओ, फिर बाद में कैसे उसको प्लान करना है, एग्जीक्यूट करना है, वो तुम्हारे भाई पे छोड़ दो। बाकी आप वो सब चीजों का टेंशन मत लो। बट देखो तो सही कितने लोग इन होना चाहते हैं। जितने लोग ये वीडियो को लाइक करेंगे उतने लोग इन है, मैं समझ रहा हूँ। या कमेंट में आप अपना आइटिनरी बता सकते हो, आप बता सकते हो कि गोवा में या कोई और जगह जो अपन जा सकते हैं, and we can have the most best of the time, because इतनी मेहनत के बाद यार थोड़ा रिलैक्सेशन तो बनता है पब्लिक, क्या बोलते हो? And nothing best place than Goa in India to chill, relax and enjoy. Anyways, और, और मैं आपको मेरी कहानी बता दूं तो मैं जब CA Final का एग्जाम दिया था, I swear जो मैं बोल रहा हूँ it's a true, मैंने जैसे ही एग्जाम दिया था, मैं उसके एक या दो दिन बाद हम लोग के फ्रेंड्स लोग ने, हम लोग ने प्लान किया हुआ था that we will go to Goa. We अब वो टाइम पे इतने पैसे नहीं थे कि खुद की गाड़ी लेके जाए, so we had done a bus. Bus में हम लोग गोवा गए थे। We stayed there for around five six days. Baga beach के उधर रहे थे हम, मैं आपको लोकेशन भी बता दूंगा। And we had the time of our life. हम लोग सब, uh, सेवन फ्रेंड्स थे, all given their CA Final examinations, and it was so much fun. मतलब वो जो एक रिलैक्स, वो जो एक अनवाइंड किया है ना अपने आप को हम लोग ने, मजा आ गया था। तो do plan, if not Goa with us, कुछ और प्लान कर लो, किसने मना किया है, बट डेफिनेटली कुछ ना कुछ प्लान करना है यार। This is the time to relax, because अगर अभी आप इमीडिएट बेसिस पे नहीं करोगे ना प्लान, फिर ये चार्म और ये टाइम निकल जाएगा, फिर वापस से वही रूटीन स्टार्ट होने ही वाला है एंड ऑफ द डे। तो मैंने कुछ चीजें और आप लोगों के साथ डिस्कस करनी है। ये वाली चीज तो आप लोग मुझे लाइक्स और कमेंट्स के थ्रू बता ही रहे हो। Other than that, what are you going to do? So exams over, well done, you have done a great job, pat yourself. अब जिस भी, अ, ऊपर वाले को आपने प्रे किया है उसको वापस से जाके प्रे करके बोलना कि yes, thank you God for giving me the strength कि हमने ये एग्जाम्स इतनी अच्छी तरह से लिखा है। Yes, the, the spiritual strength जो आपको ऊपर से मिलती है ना, वो शायद विजिबल नहीं होती है, but that is the reason आप अपने आप को ये सोलह दिन, ये दस दिन, मैनेज कर पाए and you are able to take through these examinations. Enjoy yourself to the utmost for the next few days without thinking anything about the results. कोई पेपर डिफिकल्ट गया है, कोई पेपर इजी था, आपका डिफिकल्ट गया है, सब चीज अभी इररेलेवेंट है। Only one thing is relevant and that is enjoying yourself. ये टाइम वापस नहीं आएगा। बाकी रिजल्ट्स देखो, अपन ने अपना काम कर दिया है, अब वरी करो कि ना करो, it is going to remain the same. So my point, enjoy yourself. और एग्जाम के वो जब रिजल्ट का डेट पता चलेगा, उसके वो दो चार दिन पहले वैसे भी बटरफ्लाईज आने वाली है, वैसे भी तब टेंशन आने ही वाले, तो उस दिन के लिए छोड़ दो ना, क्या बोलते हो? व्हाट नेक्स्ट? अगर आपका एक ग्रुप का एग्जाम हुआ है, दूसरे ग्रुप का एग्जाम बाकी है, जिससे से कुछ लोगों ने एक ही ग्रुप दिया होगा तो उनका न्यू सिलेबस में एंट्री हो रहा है, तो उसको कैसे मैनेज करना है, वो सब के लिए यहाँ पे वीडियोस आते रहेगा। Stay subscribe, will definitely keep on guiding you. अगर आपके दोनों ग्रुप हो गए हैं एंड फिर अभी आपका G M C S या I T T और O T T, I don't know all those formalities जो भी पेंडिंग है, आपके पास around one and half months है। प्लीज उन सब चीजों को कंप्लीट कर लेना once you are back from Goa, once you are back from your whatever vacation that you are planning. अगर आपके दोनों ग्रुप हो गए, एक ही ग्रुप हो गया तो भी ये चीज कंप्लीट कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। जिसका न्यू सिलेबस में अभी आ रहा है एक ग्रुप, फर्स्ट ग्रुप या सेकंड ग्रुप व्हाटएवर, तो उसके लिए सेल्फ पेस्ड ऑनलाइन मॉड्यूल के लिए क्या, अ, रिक्वायरमेंट्स है, फॉर्मेलिटीज है, ये सारी चीजें अपन डिस्कस करेंगे। एंड अगर हो सके तो try to add value to yourself in these one, one and half months after your vacation is over. कैसे करेंगे उसके लिए भी मैं कुछ चीजें बताऊंगा, अभी आपको उस चीजों से बर्डन नहीं करना है, but yes lot of things to look forward to and definitely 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 अभी फिलहाल just live yourself, enjoy yourself and बाकी का चीजें डिस्कस करते हैं आने वाले टाइम में। Very very happy for each one of you that, uh, आपने इस पड़ाव को पूरा कर लिया है। Now I will pray for each one of you that yes आप क्लियर हो जाए and you send a lot of chocolates and sweets to me as well. चलो टेक केयर, कीप स्माइलिंग। बाकी की चीजें आते रहूंगा, मिलते रहूंगा आप लोगों को यूट्यूब चैनल पे। Hasta la vista, keep smiling, thank you so much.